पाकिस्तान फिर से डिफॉल्ट होने की कगार पर है और एक बार फिर से वह सऊदी अरब की ओर उम्मीद भरी नज़रों से देख रहा है। हो सकता है कि सऊदी अरब इस बार भी पाकिस्तान को बचा ले, लेकिन सऊदी अरब आखिरकार पाकिस्तान को बार-बार बर्बाद होने से क्यों बचाता है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। शहबाज शरीफ के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने एक साल भी नहीं हुआ है और वह दो बार सऊदी अरब जा चुके हैं। वहीं जनरल सैयद असीम मुनीर के पाकिस्तानी सेना की कमान आए डेढ़ महीने हुए हैं और इसी महीने 5 जनवरी को उन्होंने भी सऊदी अरब का दौरा किया है। इसका कुल मिला के मतलब ऐसा निकलता है कि पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब एक बहुत ही महत्वपूर्ण देश है। पाकिस्तान को सऊदी अरब से आर्थिक मदद मिलने का पुराना इतिहास है। इसमें पाकिस्तान के मदरसों को मिलने वाले पैसे हो या फिर 1990 के दशक में परमाणु परीक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों के बाद की गई मदद। 2014 में पाकिस्तानी रुपया रिकॉर्ड कमजोर हो रहा था, तब भी सऊदी ने पाकिस्तान को 1.5 अरब डॉलर का कर्ज दिया था। इमरान खान के प्रधानमंत्री बनने के बाद भी सऊदी अरब ने कई बार पाकिस्तान की आर्थिक मदद की है। 1980 के दशक में सऊदी अरब अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन के हमले के खिलाफ पाकिस्तान समर्थित अफगानिस्तान मुजाहिदीन की मदद करता था। इस दौरान सऊदी अरब ने पाकिस्तान में सैकड़ों मदरसे बनाए थे, जहां वहाबी सुन्नी इस्लाम को बढ़ावा देना शुरू किया गया था। सऊदी अरब में वहाबी सुन्नी मुस्लिमों का ही बोलबाला है। सऊदी अरब ईरान में इस्लामिक क्रांति से डरा हुआ था। फरवरी 2019 में सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान का दौरा किया था। एमबीएस के प्लेन की इस्लामाबाद में दस्तक हुई तो उसके आसपास पाकिस्तानी सेना के लड़ाकू विमानों का झुंड मंडराता हुआ दिखाई दिया था। एमबीएस को 21 तोपों की सलामी भी दी गई थी। पाकिस्तान ने एमबीएस के स्वागत में कोई कसर नहीं छोड़ी थी और एक संदेश देने की कोशिश की कि सऊदी का शाही परिवार उसके लिए कितने मायने रखता है। तब पाकिस्तानी सेना के एक प्रवक्ता ने अरब न्यूज से कहा था कि सऊदी अरब के भाइयों के साथ हम हमेशा खड़े हैं। सऊदी अरब की सुरक्षा के लिए पाकिस्तान एक बहुत ही अहम देश है। अमेरिकी वेबसाइट ग्लोबल फायर पावर के अनुसार पाकिस्तान की सेना दुनिया की 20 सबसे ताकतवर सेनाओं में से एक है। इसके अलावा दुनिया के 8 देश परमाणु हथियारों से लैस हैं, उनमें से एक पाकिस्तान भी है। सितंबर 2018 में इमरान खान ने प्रधानमंत्री बनने के बाद पहला दौरा सऊदी अरब का ही किया था। इस दौरे में इमरान खान ने सऊदी गजट को एक इंटरव्यू में कहा था कि सऊदी पर किसी भी देश को हमला हम नहीं करने देंगे। पाकिस्तान सऊदी के किंग के साथ हमेशा खड़ा रहेगा। हर मुश्किल वक्त में सऊदी अरब भी पाकिस्तान के साथ ऐसा ही करता हुआ आ रहा है। इमरान खान ने अल अरबिया को दिए एक इंटरव्यू में कहा था कि सऊदी अरब में मक्का और मदीना है। इमरान खान ने एक बार अल अरबिया को दिए एक अन्य इंटरव्यू में कहा था कि सऊदी अरब में मक्का और मदीना है और मैं आपको यकीन दिला सकता हूं कि अगर सऊदी अरब पर कोई खतरा आता है तो हमारी सेना तो क्या पाकिस्तान के लोग भी इसकी रक्षा के लिए उतर आएंगे। अमेरिका के एक मैगजीन टाइम से मध्य पूर्व के जाने माने विशेषज्ञ ऑन्ड्रेस क्रिग का कहना है कि पाकिस्तान खाड़ी देशों के सैन्य मुहैया कराता है, लेकिन सऊदी अरब इनमें सबसे अहम है। इनका काम पाकिस्तानी सेना के बिना चलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक अनुमान के मुताबिक सऊदी अरब में पाकिस्तान के पैंसठ हज़ार सैनिक हैं। अगर कभी देशों के बीच रिश्ते खराब होते हैं तो सऊदी अरब के लिए सैन्य मशीनरी को चलाने के लिए पाकिस्तान के अलावा और कोई अन्य विकल्प तराशना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। सऊदी अरब की सुरक्षा के लिए पाकिस्तान काफ़ी अहम है। यह बात भी कही जाती है कि पाकिस्तान सऊदी अरब की सुरक्षा से ज़्यादा वहाँ के शाही परिवारों की रक्षा करता है, क्योंकि वहाँ के आसपास के सारे जगहों में अस्थिरता और इस्लामिक आतिवाद आम बात है। सऊदी के शाही परिवार को हमेशा से यह डर सताता रहा है कि कहीं ये सारी चीज़ें उसके दरवाजे पर भी ना पहुंच जाए। पाकिस्तान पूरी दुनिया में एकमात्र इस्लामिक देश है जिसके पास परमाणु हथियार है। इस लिहाज से भी उसकी अहमियत काफ़ी बढ़ जाती है। सऊदी अरब में करीब 28 लाख पाकिस्तानी रहते हैं। पाकिस्तानी यहाँ से हर साल करीब सात अरब डॉलर कमाकर अपने मुल्क भेजते हैं। पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था के लिए ये काफ़ी मायने रखता है।